कोरोना पॉजिटिव की परिजनों को लेने पहुंची स्वास्ति विभाग और पुलिस टीम पर भीडने हमला करते हुए कई गाड़ियों को तोड़ दिया और टीम के लोगों के साथ जबर्दस्त मार पीट करते हुए उन्हें घायल कर दिया सूचने मिलने पर पुलिस और पेशाशन के आला अधिकारी मौके पर पहुंच गए दो दिन पुर्व हुई कोरोना पॉजिटिव की मौद को देखते हुए आज मुरदबाद स्वास्ति विभाग की टीम उसके परिजनों की जाच करने के लिए थाना नाकपनी जित्र के नव हमलावरों की पहचान करते हुए उनकी विरत्तारी शुरू कर दी इस घटना पर जानकारी देते हुए SSP अमित पाठक ने बताया कि हमलावरों की पहचान की जा रही है यह थाना नाकपनी छेत्र मुरदबाद का यहां पर कोरोना पॉजिटिव एक विक्ति की मृतिय हुई जिसके संबन्द में उनके फर्स्ट लेयर कॉंटाक्ट फैमिली के सदस्यो आदी की कुरिंटाइन और आइसलेशन की प्रक्रिया प्रचलित थी उसके संदर में मेडिकल टीम और पुलिस टीम यहां पर आई थी जब परिवार वाले इस सब में अपने बाहर निकल रहे थे उसी दोरान सडेनली यह काफी घना इलाका है टेंस गलियों में से सदेड़सों का एक फीड़ आई और पत्थराओ करके यहां से भाग गई जिसमें पुलिस की गाड़ी भी और एम्बुलेंस भी चतिकरस्त हुई है और यहां पर जो फैमिली के लोग हैं उनको हम लोग पर बाड़ी कारवाई हम लोग प्रस्तावित करें गरफ्तारी की स्थिति अभी चुकि आप हम मौके पर ही कड़े हैं अभी हमारी टीमें लगातार लगी हुई वो थोड़ी दिर बाद आपको बता देंगे इस पाताम कोई पुलिस कर्मिया आनना कर्मी उगा गारी इसमें इसमें जो भी सरकारी कारे में बाधा डाली गई है वर्तमान में धारा 144 का उलंगन किया गया है महामारी एक्ट में डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट में और साती साथ राष्टिय सुरक्षा अधिनियम के अंतरगत इसमें कारवाई की जाएगी क्योंकि ये पूरी तरीके स गलत है इस प्रकार का वेवार जिसमें पुलिस एजन्सीज ऐसे कारे में लगी हैं जिससे इस महामारी का प्रचार रोका जा सके ऐसे में उनके कारे में बाता डालना अधिक